कई बार जब कुछ चटपटा सा खाने का मन करता है सबका, तो कुछ ना कुछ तैयारियां पहले से करनी होती है, कटिंग चॉपिंग करनी होती है, लेकिन हम सभी को कुछ ऐसा चाहिए कि झटपट से फटाफट से बिना किसी ज़्यादा तैयारी के बस सारी चीज़ों को मिला दिया जाए और फटाफट से अपनी भूख को शांत करने का कुछ आइटम बन जाए। तो आज मैंने ये जो Recipe बनाई है ये बहुत ही Instant Recipe है। फटाफट से बस आपको सारी चीज़ों को एक साथ मिलाना है और अपना चटपटा सा नाश्ता बनाकर तैयार करना है। और तो और हम इसे बिना तले बहुत कम तेल में बनाकर तैयार करेंगे। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे ये पोहे का बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता। तो फिर चलिए जल्दी से हमें हमारी Recipe शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे Poha, जिसे हम Flattened rice कहते हैं और ये अवल और चिवड़ा भी कहलाता है। तो ये मैं ले रही हूँ 1 1/4 cup, यानी कि 1.25 कप। अब इसको हम क्या करेंगे कि पहले पानी से अच्छे से वॉश करेंगे, जिससे इसके अंदर की सारी गंदगी निकल जाएगी और ये एकदम साफ़ सुथरे हो जाएंगे। तो 2 से 3 बार हम इसको पानी से वॉश कर लेंगे और इसका सारा पानी हटा देंगे। तो ये मैंने पोहे को वॉश कर लिया है और यहाँ पर मैंने जो Poha इस्तेमाल किया है ये पतला वाला Poha है। तो अब हम इसको 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और फिर आगे इसके साथ काम करने में आसानी रहेगी। इस तरह से पोहे को वॉश करने के बाद जब थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं तो Poha फूलकर सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे जो पोहे हैं ये बिल्कुल कुछ कुछ वैसे हो चुके हैं। तो अब हम झटपट से इसमें कुछ बेसिक चीज़ें डाल देते हैं। तो मैं इसमें सबसे पहले डाल रही हूँ ये एक बारीक कटा हुआ प्याज, जो कि आप पसंद करते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पर ये 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ। मिर्च आपको जितनी रखनी है उतनी आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी ज़्यादा मिर्च डाली है इसमें। और ये मैंने आधे इंच का अदरक को एकदम बारीक बारीक चॉप करके लिया है। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ढेर सारा बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया। और अब इसमें कुछ सिंपल से मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ ये 1 टीस्पून Red Chilly Flacks. आप चाहें तो इसकी जगह पर लाल मिर्च का पाउडर या फिर काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर इसको और भी अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ ये 1 टीस्पून भुना हुआ जीरा का पाउडर। और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा Garam Masala Powder भी डालेंगे। तो जो भी मसाला आप इस्तेमाल करते हैं वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये घर का बना हुआ गरम मसाला डाला है इसमें लगभग 3/4 टीस्पून।
फिर डालेंगे 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर ताकि इसका बढ़िया सा कलर आए। और बस नमक डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार। तो बस इन्हीं बेसिक से मसालों का हम इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद से और भी मसाले डाल सकते हैं, लेकिन इसको जितना सिंपल रखेंगे उतना ही ज़्यादा इसका खाने का स्वाद आएगा। अब आप जो देख रहे हैं ये है 1 टेबल स्पून शुद्ध देसी घी। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें घी डालेंगे जिससे कि दो काम होंगे, एक तो टेस्ट बढ़िया आएगा, साथ ही साथ इसको एक अच्छा सा खस्तापन मिलेगा, जो कि हम इसको कम तेल में बनाकर तैयार कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो घी की जगह पर तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस अब इन सभी चीज़ों को हम पोहे के साथ अच्छे से मिलाएंगे और थोड़ा सा हाथों से इसको मैश करते जाएंगे। तो ये देखिए पोहे के साथ सारी चीज़ें अच्छे से मैंने मिला ली है और ये इस तरह से दिखने लगा है। अब हमें इसके अंदर बाइंडिंग के लिए डालना है बेसन। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर ये आधा कप बेसन। तो इसको हम एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जिससे कि हमें एक अंदाज़ा लगता जाएगा कि हमें इसमें कम बेसन डालना है या फिर ज़्यादा बेसन डालना है। हमें इसकी टिक्कियाँ बनानी है तो डो की तरह इसको बनाकर तैयार करना है। तो बेसन डालने के बाद ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा, तो फिर हम इस पर थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा डालेंगे और फिर हाथों से इसे अच्छे से मसलेंगे। इतना इसे मिक्स करने के बाद मुझे इसमें बेसन की और ज़रूरत लग रही है, तो ये जो बचा हुआ बेसन है ये मैंने इसमें सारा डाल दिया है। अगर आपको इसके बाद भी लगे तो थोड़ा बेसन आप इसमें और डाल सकते हैं। तो ये देखिए आप, इस तरह का हमारा डो तैयार होना चाहिए, ना तो ज़्यादा सख्त, ना ड्राई, ना ज़्यादा हार्ड और ना ही एकदम सॉफ्ट कि ये हाथों पर चिपके। तो देखिए आप, ये बिल्कुल परफेक्ट डो तैयार है हमारा। और अगर हम इसको इस तरह से शेप देने की भी कोशिश करते हैं तो ये अच्छे से अपनी शेप ले रहा है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट डो हमने तैयार कर लिया है। तो इसी तरह से आपको भी इसको तैयार करना है। इसके बाद एक बार हाथों को पानी से वॉश करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे और फिर हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। तो हाथों पर पहले थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और फिर इस तरह से बाइंड करते हुए इसकी बॉल बनाएंगे। यहाँ पर आप छोटी या बड़ी साइज जैसे पसंद करते हैं वैसे इसे बना सकते हैं। और बस हथेलियों में इसे इस तरह से चपटा करते हुए टिक्किया की तरह इसको हम बनाएंगे। ना तो इसको हम ज़्यादा थिक रखेंगे और ना ही इसको बहुत ज़्यादा पतला रखेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसकी एक टिक्किया बना ली है। तो इसको हम प्लेट पर रखेंगे। अब दोबारा से हाथों पर हम थोड़ा सा तेल और लगाएंगे और इस पूरे मिश्रण से पोहे की टिक्किया बना करके तैयार करेंगे। अगर टिक्किया बनाते टाइम आपको कभी भी ये लगे कि टिक्किया सही से नहीं बन रही है, फट रही है, उसमें दरारें आ रही हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि इसके अंदर थोड़ा सा और बेसन मिला सकते हैं या थोड़ा सा और पानी के छींटे डालकर आप इसको तैयार कर सकते हैं। तो ये बातों ही बातों में हमारी एक और टिक्किया तैयार है। तो ठीक इसी तरह से हम सभी टिक्किया बना करके तैयार करेंगे। अगर आप चाहें तो इस तरह से पोहे की टिक्किया बनाकर अच्छे से क्लिंग रैप से इसको कवर करके फ्रिज में आप इसको 2 दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और फिर जब भी आपको खाना हो तो आप इसको तैयार कर सकते हैं। तो फटाफट से सारी चीज़ों को मिला करके टिक्किया कैसे बनानी है ये आपने देख लिया है। अब आगे इसको कैसे तैयार करना है वो भी देख लेते हैं।
तो हम एक पैन या तवे का इस्तेमाल करेंगे और उस पर थोड़ा सा तेल डालकर गर्म करेंगे। जब ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हम ये बनाए हुए पोहे की टिक्कियाँ एक एक करके इस तरह से इस पर अरेंज करेंगे और इन्हें कम तेल में शैलो फ्राई करके तैयार करेंगे। यहाँ पर अगर आप चाहें तो इनको तेल में डीप फ्राई भी कर सकते हैं, उससे ये और भी जल्दी से और एकदम ज़्यादा खस्ता हो जाएगी। लेकिन हम इसको कम तेल में बना रहे हैं तो इस तरह से इनको शैलो फ्राई करेंगे। शैलो फ्राई करने में कम तेल का इस्तेमाल होता है और अगर आप चाहें तो इससे और भी कम तेल में आप इसको बना सकते हैं। मैं यहाँ पर इसमें थोड़ी सी ये हरी मिर्चें और डाल रही हूँ, जो कि इसके साथ खाने में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगेगी। थोड़ी ही देर में पोहे की ये टिक्किया एक तरफ से पक जाएगी तो हम इनको फिर पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी हम इसको अच्छे से सेकेंगे। तो इन टिक्किया को हम धीमी धीमी आंच पर ही सेकेंगे। इस दौरान हमारी ये जो हरी मिर्चियाँ हैं इनके जल जाने से पहले हम इन्हें प्लेट पर निकाल लेंगे और हमारी ये जो पोहे की टिक्कियाँ हैं इनको हम दोनों ही साइड से अलटते पलटते हुए अच्छा सा कलर आने तक और इनके क्रिस्पी हो जाने तक सेकेंगे। तो ये देखिए, ये हमारी एकदम पतली पतली करारी पोहे की टिक्किया अच्छे से सीख चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी लग रही है ये। तो इन्हें अब हम सीधा किचन टिश्यू पर रखेंगे, जिससे कि इनका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो भी निकल जाएगा। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए हम सारी पोहे की टिक्किया इसी तरह से कम तेल में सेक लेंगे और फिर इन्हें गर्मा गर्म अपनी पसंदीदा चटनी के साथ, टोमेटो केचप के साथ या फिर शेजवान सॉस के साथ सर्व करेंगे। इसे बनाने के लिए हमने जो पोहे का और बेसन का इस्तेमाल किया है वो दोनों से ही हमारी ये टिक्किया कम तेल में बनाने के बावजूद काफ़ी क्रिस्पी हो जाती है। और गर्मा गर्म आप इसको इन हरी मिर्ची के साथ खाएंगे और फिर किसी सॉस के साथ खाएंगे तो बस मुंह का स्वाद बढ़ जाएगा। तो सुबह हो या शाम हो, आप झटपट से इस चटपटे से पोहे के नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं और अपने पूरे परिवार के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं। इस तरह से ये हमारा गर्मा गर्म पोहे का नाश्ता बनकर तैयार है खाने के लिए। तो आप भी झटपट से इसे अपने घर पर बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। सबको ये टिक्किया बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज़ मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट Recipe के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty chatpata nashta and thanks for watching Eat Yammiecious.